दोस्तों अगर आपको डीप गले की ब्लाउज़ की कटिंग करनी है तो इस video को आप ध्यान से देखिएगा। ये देखिए शोल्डर हम कहाँ से कम कर रहे हैं, गले की तरफ से, ठीक है। तो इसी तरह से आपको शोल्डर कम करना है गले की तरफ से। ये देखिए हमने दो इंच कटिंग करके निकाल दिया है, यानी दो दूना चार, यानी चार इंच टोटल हमारा शोल्डर कम हो जाएगा। चौदह इंच हमारा शोल्डर है, तो ये दो इंच कटिंग करने के बाद में हमारा शोल्डर बचेगा दस इंच। तो ये देखिए मैं नाप के दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए चौदह इंच हमारा शोल्डर तैयार है ये, ठीक है। आधा इंच हमने बाजू का दबाव दे रखा है। ये हम दो इंच शोल्डर इस तरह से कम कर देते हैं तो दोस्तों देखिए दस इंच हमारा शोल्डर तैयार आएगा। लेकिन जब हम नीचे की डॉट प्लेट बंद करेंगे तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा शोल्डर हमारा जितना आना चाहिए तो वो उतना परफेक्ट आएगा। देखिए ये हम डॉट प्लेट इस तरह से नीचे की बंद कर रहे हैं, शोल्डर हमारा कहाँ पे पहुँच गया, चौदह इंच पे, ठीक है। तो इस तरह से आप डीप गले को शोल्डर कम करना है। इधर से देखिए जब हम शोल्डर कम करते थे, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए हम चौदह इंच शोल्डर दो इंच इधर से हमने कम किया, ये निशान लगा देता हूँ। ये देखिए दो इंच हमने निशान लगा दिया और इस तरह से शोल्डर जहाँ पे जाना चाहिए वहीं से सेट होगा। लेकिन ये देखिए बट कितने आ रहे हैं इसमें, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी समस्या होती थी। तो आप इस तरह से ब्लाउज की कटिंग करेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त फिटिंग आएगी। ये देखिए इसकी डॉट प्लेट भी ऑटोमेटिक सेट हो जाती है और शोल्डर भी सेट हो जाता है।
namaskar doston, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Pooja fashion boutique में। दोस्तों आज मैं आपको 4 डॉट बेल्ट ब्लाउज की कटिंग बताने जा रहा हूँ। दोस्तों इस video को आप ध्यान से देखना, क्योंकि इस video में आपको एक एक चीज़ डिटेल में बताई गई है। तो देखिए सबसे पहले हम एक यहाँ पे सीधा निशान लगाएंगे, आधा इंच इधर भी हमें हुक और आई के लिए मार्जिन रखना है, आधा इंच ऊपर की तरफ। ये देखिए हमें इस तरह से छोड़ देना है। ब्लाउज की लंबाई का निशान लगाना है, तो साढ़े तेरह इंच ब्लाउज की लंबाई हमारी, तो एक इंच इसमें हम ऐड करेंगे, आधा इंच नीचे का दबाव हो गया और आधा इंच हमारा कंधे का दबाव, तो साढ़े तेरह है तो साढ़े चौदह इंच पे हमें ये देखिए इस तरह से एक निशान लगा लेना है। एक निशान हम यहाँ पे लगा लेंगे ताकि हमारा एकदम सीधा निशान लग सके, ठीक है। यहाँ से हमें कंधे इसकी डाउन करना है एक इंच वन पॉइंट, आप सवा इंच भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये दोस्तों शोल्डर कितना हमें किस साइज़ में डाउन करना चाहिए तो इस पर video मैंने बना रखा है, फिर भी मैं बता देता हूँ। ये देखिए जो शोल्डर हम डाउन करते हैं, जितना हमारा शोल्डर होता है उसे हम बारह से डिवाइड करेंगे तो जितना यहाँ पे हमारा आएगा तो वो शोल्डर डाउन करना होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तीरा है हमारा चौदह इंच, तो चौदह का आधा सात इंच, इसमें हमें आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन रख लेना है।
अब यहाँ से गला हम कितना ब्रॉड रखते हैं तो ये चीज़ भी आपको ध्यान से देखना है। दोस्तों गर्दन की जो गोलाई है हमारी, जैसे हम कॉलर नापते हैं तो वो कॉलर का जितना राउंड होना उसे हम पाँच से डिवाइड करेंगे तो जितना अंक प्राप्त होता है तो वो हमें यहाँ पे देखिए नॉर्मल जो हम गला ब्रॉड रखते हैं तो वो हमें निशान लगाना है, ठीक है। उसके बाद में आप जितना ब्रॉड रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। पहले इसका पैटर्न कटिंग एकदम फिटिंग में कटता है, उसके बाद में इसे किस तरह से डीप गले में कन्वर्ट करते हैं, किस तरह से कॉलर वाले को बनाते हैं, तो ये सारी video में डिटेल में आपको मिलेगी। तो ये एक डीप गले का पैटर्न हम कटिंग कर रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ से हम फुल बस्ट का निशान लगाएंगे। तो देखिए जितनी हमारी फुल बस्ट हो उसे हम चार से डिवाइड करेंगे, उसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे, ठीक है। तो छत्तीस इंच हमारी फुल बस्ट है तो उसमें छत्तीस का चौथा भाग होता है नौ इंच, उसमें हम एक इंच प्लस करेंगे तो दस इंच पे ये हमें फुल बस्ट का निशान लगाना है। अब ये निशान को इस तरह से देखिए स्ट्रेट कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी हम आर्म होल इसका डाउन नहीं करेंगे, या ऑटोमेटिक आर्म होल इसका डाउन हो जाएगा। साढ़े छः रख देते हैं या सात इंच या साढ़े पाँच या साढ़े छः, तो इस तरह से बिल्कुल भी नहीं रखना। देखिए हमारी जो फुल बस्ट है छत्तीस इंच है। फ्रंट पल्ले के लिए यहाँ पे आप एक चीज़ को ध्यान से देखिएगा, ये हम फ्रंट पल्ले के लिए इसमें लूजिंग ऐड कर रहे हैं और बैक पल्ले के लिए माइनस करेंगे, ठीक है। फ्रंट के लिए प्लस करना है और बैक के लिए माइनस करना है, तो ये चीज़ आपको ध्यान से देखनी है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, मान लीजिए आपका बॉडी मेजरमेंट जैसे पैंतीस इंच है तो इसमें हम लूजिंग के लिए एक इंच प्लस करते हैं या आप दो इंच प्लस करते हैं तो वो आप पहले प्लस कर लेना। जो आपका तैयार नाप आए, जैसे हमारे छत्तीस इंच तैयार नाप आ रहा है तो वो आपको इस तरह से लिखना है, ठीक है। यहाँ पे फिर उसमें हम थर्टी सिक्स साइज़ के हिसाब से दो इंच इसमें देखिए प्लस करेंगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, अड़तीस इंच। अड़तीस का आधा हो गया उन्नीस। तो जो हमारा फ्रंट का पल्ला कटेगा तो उन्नीस इंच कटेगा और बैक का पल्ला मैं आपको बता देता हूँ थर्टी सिक्स में हम दो इंच माइनस करेंगे। जैसे हमने दो इंच फ्रंट में प्लस किया तो बैक के लिए हमें दो इंच माइनस करना है, तो कितना हो जाएगा चौंतीस इंच। चौंतीस का आधा कितना हुआ सत्रह। तो बैक पल्ला हमारा सत्रह इंच का कटेगा और फ्रंट का पल्ला कटेगा उन्नीस इंच का, ठीक है। तो उन्नीस और सत्रह हो गया छत्तीस इंच। तो टोटल हमारा जो साइज है छत्तीस इंच का आएगा, ठीक है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। तो उन्नीस का आधा होता है साढ़े नौ, तो साढ़े नौ इंच पे एक ये निशान लगाना है। कमर पे भी हम सेम निशान लगाएंगे। अब इस निशान को ये देखिए हमें दोनों निशानों को एक साथ में मिलाना है और एक सीधा निशान इस तरह से लगा देना है, ठीक है। अभी हमने इसका आर्म होल डाउन नहीं किया, वो देखिए किस तरह से डाउन होगा ऑटोमेटिक। तो यहाँ पे जो हमने फुल बस्ट का निशान लगाया था साढ़े नौ इंच पे, तो यहाँ पे भी हमें एक निशान साढ़े नौ इंच का फुल बस्ट वाला शोल्डर के पास में यहाँ पे लगाना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हम पौना इंच ये माइनस करेंगे ये अब हमें देखना है कितना हमारा यहाँ पे बीच में बच रहा है ये वाले निशान से, और ये शोल्डर हमारा जितना तैयार है चौदह इंच, ठीक है। तो ये देख रहे हैं तो दोस्तों डेढ़ इंच में वन पॉइंट एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम डेढ़ इंच में वन पॉइंट एक्स्ट्रा इंची टेप को ये देखिए यहाँ से ऊपर करके रखेंगे इस वाले निशान से, और जितना आपका आर्मोल है तो उसका आधा कर लेना है। तो साढ़े पंद्रह इंच हमारा आर्मोल है तो साढ़े पंद्रह का आधा होता है पौने आठ इंच। तो इस तरह से हम पौने आठ इंच पे एक ये निशान लगाएंगे और ये देखिए आर्मोल हमारा इस तरह से डाउन हो चुका है। तो इस तरह से अगर आर्मोल डाउन करेंगे तो दोस्तों ये ना लूज होगा ना टाइट होगा, और जो सबसे बड़ी समस्या आती है कि यहाँ पे रिंकल आ जाते हैं तो वो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं आने वाले, ठीक है। तो इसी तरह से आपको आर्मोल को डाउन करना है। अब देखिए ये हम नापेंगे कितना है, साढ़े सात इंच शोल्डर, तो यहाँ पे हम आधा इंच कम कर लेंगे, ठीक है। सात इंच पे एक ये निशान हमें लगाना है, इसका बीच सेंटर निकालना है। तो छः इंच में वन पॉइंट एक्स्ट्रा है तो दोस्तों थ्री इंच में हाफ पॉइंट हमें एक्स्ट्रा इस तरह से बीच सेंटर बनाना है इसका। अब ये निशान को इस निशान से मिला के ध्यान से देखिएगा, इस तरह से हम मिला के ये निशान को कंप्लीट करेंगे। इस तरह से कंप्लीट करने के बाद में आपको लेना है फ्रेंच कर्व, पौना इंच यहाँ से देखिए इस तरह से फ्रेंच कर्व को मिलाएंगे, यहीं से हमें निशान लगाना है ना कि यहाँ से। तो ये देखिए फ्रेंच कर्व को इस तरह से मिला के रखेंगे और ये निशान को हम इस तरह से कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा देखिए आर्मोल एकदम परफेक्ट आ जाएगा, इसमें कम होगा ना ज़्यादा, एक आध सूत ज़्यादा हो जाए चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, कम ना होना चाहिए। ये देखिए यहाँ पे हम आधा इंच कंधे का दबाव निकाल देते हैं और ये हमारी सिलाई का मार्जिन हो गया। ये जो हम पैटर्न कटिंग करते हैं दोस्तों तो इसमें कोई आपको एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं देना, इसमें मार्जिन हमारा सारा फिक्स होता है, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से निशान लगाने के बाद में इसका हम आर्म होल नाप लेते हैं। तो यहाँ से देखिए आर्म होल नापेंगे, आधा इंच ये शोल्डर को हम इस तरह से माइनस कर देंगे और अंदर वाले निशान पे इस तरह से हमें ये देखिए इसका शोल्डर नापना है। तो दोस्तों देखिए पौने आठ इंच आ रहा है शोल्डर हमारा, यानी पंद्रह साढ़े पंद्रह इंच इसका आर्म होल है। तो पौने आठ को डबल करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा शोल्डर साढ़े पंद्रह इंच, ठीक है। तो इस तरह से हमें आर्म होल नापना है। अब दोस्तों यहाँ से देखिए बस्ट पॉइंट की दूरी का निशान लगाएंगे तो वो किस तरह से लगाना है दोस्तों, जो हमारी फुल बस्ट है उसे हम दस से डिवाइड करेंगे तो जो हमारा अंक प्राप्त होगा, तो ये देखिए बस्ट पॉइंट की दूरी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। तो 36 इंच फुल बस्ट है, उसे हम 10 से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों आएगा 3.6 यानी पौने चार इंच। तो यहाँ से देखिए हमें पौने चार इंच पे एक ये निशान लगाना है बस्ट पॉइंट का। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ से देखिए लोअर बस्ट का निशान लगाना है, तो वो किस तरह से लगाएंगे, तो जो आपके फुल बस्ट है उसे हम 12 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारी लोअर बस्ट आ जाएगी। तो 36 को हम 12 से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों आएगा तीन इंच, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हमें एक ये तीन इंच पे निशान लगा देना है। अब इस निशान को इस तरह से देखिए स्ट्रेट मिलाना है।
इस तरह से मिलाने के बाद में ये जो हमने पौने चार इंच पे निशान लगाया था तो यहाँ पे हमें पौना इंच माइनस करके एक निशान लगाना है। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ की हम कमर नाप लेंगे तो दोस्तों तीस इंच कमर है तो तीस का चौथा भाग साढ़े सात इंच ये निशान लगाना है और ये देखना है कितना आ रहा है। तो दोस्तों दो इंच आ रहा है, तो यानी हमारी यही डॉट प्लेट है जो फुल बस्ट और कमर में जितना डिस्टेंस रहे यानी कम रहे, ये ठीक है। कमर हमारी जितनी कम है वो जितना मार्जिन यहाँ पे बचता है तो वो हमें डॉट प्लेट देनी होती है यहाँ पे, ठीक है। तो दो इंच ये देखिए ये आ रहा है हमारा, तो यहाँ पे हम दो इंच डॉट प्लेट ये देंगे, ठीक है। अब ये दोनों डॉट प्लेट निशान लगाने के बाद में इन निशानों को इस तरह से आपस में मिला देना है। अब ये डॉट प्लेट की हम लेंथ नाप लेंगे कि डॉट प्लेट की लेंथ हमारी कितनी है। तो ये दोस्तों सवा तीन इंच आ रही है इस साइड की, और इधर नापेंगे तो दोस्तों ये तीन इंच आ रही थी, यानी इस साइड की देखिए हमें क्वार्टर इंच बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। इस तरह से हम करेंगे तो ये दोनों जब डॉट प्लेट हमारी मिलेंगी तो एकदम बराबर हो जाएगा। अगर इसे आप यहाँ पे रखते तो इधर का छोटा पड़ जाएगा और इधर का बड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस इस साइड में ये यहाँ पे बराबर कर लेना है। अब एक चीज़ आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे हम एक इंच ऊपर की तरफ एक निशान लगाएंगे, ठीक है, और एक निशान हमें ऊपर की तरफ यहाँ पे एक इंच पे लगा लेना है। ये अभी हम सिर्फ आइडिया के लिए लगा रहे हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। इस निशान को इस निशान से मिलाना है और यहाँ से देखिए हमें ये इस तरह से मिला देना है, ठीक है। तो ये इधर का हमारा क्रॉस पट्टी बन गई, जो नीचे की हमारी बेल्ट आएगी तो बेल्ट की देखिए सेब इस तरह से आ चुकी है, ठीक है। अब यहाँ से हम साइड से एक इंच यहाँ की देखिए बीच की गैपिंग निकालते थे, ठीक है, लेकिन फोर डॉट ब्लाउज में हमें बिल्कुल भी नहीं निकालना। वो क्यों नहीं निकालना तो ये video में आपको आगे देखते रहेंगे तो आपको सारा डिटेल में पता चल जाएगा। यहाँ पे हम एक इंच निकाल देते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारे सिल्वर ब्लाउज में पड़ जाते थे तो वो बिल्कुल भी नहीं पड़ते, लेकिन इसमें देखना ऑटोमेटिक यहाँ पे एक इंच कम हो जाएगा, ठीक है। तो वो आपको वीडियो पूरी देखनी है। यहाँ से देखिए हम आधा इंच ऊपर की तरफ एक ये निशान लगाएंगे जो हमारा यहाँ पे बस्ट पॉइंट का सेंटर आता है, ठीक है। वैसे हम एक इंच इसमें प्लस करते हैं जो फुल बस्ट होता है, ये देखिए 36 इंच है फुल बस्ट, तो इसमें हमें आधा इंच सिर्फ कंधे का दबाव लेना होता है, तो उस हिसाब से साढ़े नौ इंच पे निशान लगाना होता है। लेकिन एक इंच हम इसमें क्यों प्लस करते हैं, क्योंकि दोस्तों बस्ट पॉइंट की दूरी कम से कम आधा इंच नीचे डॉट प्लेट हमारी लगनी चाहिए, ठीक है, इसलिए एक इंच लगाते हैं। तो ये हमें यहाँ पे बस्ट पॉइंट का सेंटर मिला लेना है और इसके बाद में यहाँ से देखिए इसी के सामने डेढ़ इंच हट के एक दूरी पे ये एक निशान लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारी डॉट प्लेट आएगी और इसी तरह से डेढ़ इंच की दूरी पे एक ये हमें निशान लगा लेना है, तो यहाँ सामने वाली एक ये आएगी डॉट प्लेट। और दोस्तों ध्यान से देखिएगा, डेढ़ इंच हम यहाँ से भी एक ये इस तरह से निशान लगा लेंगे तो एक डॉट पॉइंट हमारी यहाँ पे आएगी।
अब ये देखिए इस वाली निशान को यहाँ से हम एक इंच नीचे की तरफ उतार लेंगे और यहाँ से देखिए इस तरह से हमें एक निशान लगाना है और आधा इंच की हमारी जो डॉट प्लेट यहाँ की देखिए पड़ेगी, सिर्फ आधा इंच की, ध्यान से देखिएगा। ये जो डॉट प्लेट है तो आधा इंच की डलेगी और ये जो हमारी यहाँ सामने वाली डॉट प्लेट है तो ये भी आधा इंच की रहेगी। अब देखिए ये जो हमारा सेंटर है तो यहाँ पे हमें मिलाना है इस तरह से फ्रेंच कर्व को और इस तरह से हम निशान लगाएंगे तो ये हमारी जो डॉट प्लेट है तो ये देखिए यहाँ पे बन जाएगी, ठीक है। ये हमें इसी के बिल्कुल सामने मिलाना है, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद में दोस्तों जैसे हमने आधा इंच इधर भी डॉट प्लेट दी है तो आधा इंच हमें यहाँ पे भी देना है। तो यहाँ से हम ये देखिए आधा इंच पे एक ये निशान लगाएंगे और यहाँ से देखिए इस तरह से हमें मिलाना है। तो आधा इंच की डॉट प्लेट देखिए हमारी यहाँ पे लग चुकी है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से देखना है कि ये जब हम यहाँ पे डॉट प्लेट बंद करेंगे तो हमारा आर्म होल छोटा हो जाएगा। तो इसे हम किस तरह से बराबर करेंगे, तो आपको यहाँ से देखिए आधा इंच से थोड़ा सा प्लस कर लेना है नीचे की तरफ। अब ये निशान हम लगाएंगे यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हमने निशान लगा लिया। अब आपको यहाँ से देखना है कि ये हमारी डॉट प्लेट की लेंथ कितनी आ रही है। तो दोस्तों है सवा तीन इंच, तो इधर वाली भी डॉट प्लेट को हमें इस तरह से नाप लेना है, ठीक है, सवा तीन इंच पे। और यहाँ पे हम इस तरह से एक निशान लगा देंगे। ये दूरी और ये दूरी जो लंबाई है तो एकदम बराबर रहनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ से हम ये देखिए जो आधा इंच से थोड़ा सा नीचे की तरफ निशान लगाया, तो इस तरह से देखिए हमें ये इस तरह से फ्रेंच कर्व को रखना है और यहाँ से देखिए हमें इस तरह से मिला के ये निशान पे इस तरह से मिला देना, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा निशान आर्म होल का लग जाएगा। और जब ये हम डॉट प्लेट इस तरह से देखिए बंद करेंगे, एक बार मैं आपको डॉट प्लेट बंद करके दिखा देता हूँ। ये डॉट प्लेट जब हम इस तरह से देखिए बंद करेंगे तो ये देखिए दोनों आपस में यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। ये इस तरह से मिल जाएंगे और इसका आर्म होल ये देखिए एकदम कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम इस तरह से आर्म होल की ये देखिए शेप दे देंगे, ठीक है। अब इसका आर्म होल हम एक बार नाप लेते हैं, आर्म होल हमारा कितना है, तो यहीं से हमें नापना है इस तरह से। देखिए ये प्लेट को हम इस तरह से डाल के अंदर वाले निशान पे इस तरह से नापेंगे। तो ये दोस्तों देखिए पौने आठ इंच आ रहा है, तो यानी हमारा आर्म होल एकदम परफेक्ट आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से डॉट प्लेट डालने के बाद में।
तो ये देखिए हमारी डॉट प्लेट इसमें तैयार हो चुकी हैं। अब मैं आपको बता दूं कि आधा इंच देखिए हमारे यहाँ से ये माइनस हो चुका है और आधा इंच ये माइनस हो चुका है। तो ये जो हम एक इंच यहाँ पे कटिंग करके निकालते थे कि यहाँ पे झोलना है, तो दोस्तों देखिए ऑटोमेटिक आधा इंच ये और आधा इंच ये नीचे की तरफ आ चुका है, तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे देखिए कम हो जाता है। तो हमें यहाँ पे बेल्ट वाला ब्लाउज हो या फिर four tucks वाला ब्लाउज हो तो उसमें हमें यहाँ पे कटिंग करके नहीं निकालना, ठीक है। वो ऑटोमेटिक ये डॉट प्लेट और यहाँ से जब हम इसे कम करते हैं तो ये यहाँ से कम हो जाता है, ठीक है। तो ये देखिए अब हम फ्रंट का निशान लगा चुके हैं इस तरह से। अब यहाँ से देखिए शोल्डर कम करने के लिए एक दो इंच पे हमें ये निशान लगाना है और ये वाले बस्ट पॉइंट की दूरी से इस वाले निशान को इस तरह से मिला देना है। अब इसका शोल्डर जो हम कम करेंगे तो यहाँ से दो इंच कम करेंगे। ये देखिए ये जो फुल बस्ट वाला निशान है तो इस निशान से इस तरह से मिलाना है और ये जो हमने शोल्डर कम किया दो इंच तो उस निशान को इस तरह से मिला के यहाँ से तीन से चार इंच एक दूरी पे ये निशान लगा देना है। इस तरह से निशान लगाने के बाद में अब हम ये फ्रंट वाले पल्ले की कटिंग कर लेंगे। ये देखिए निशान हमारा आएगा यहाँ पे इस तरह से ये। अब ये वाली भी देखिए हमें डॉट प्लेट बंद कर लेना है ताकि ये एकदम बराबर हमारे पैटर्न कटिंग हो सके। तो ये देखिए इस तरह से हम पहले फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में ये जो हमारी यहाँ की डॉट प्लेट है तो इस तरह से देखिए बंद करना है। इस तरह से बंद करते हैं तो दोस्तों ये देखिए डॉट यहाँ पे हमारे साइड में आधा इंच ये कम हो गया। और अब हम क्या करेंगे, इस तरह से बराबर रख के एक निशान लगा लेना ताकि यहाँ पे सिलाई हमारी एकदम बराबर हो सके। ये देखिए इस तरह से निशान लग चुका है। अब इसमें हम डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे जो साइड में दबाव हम छोड़ते हैं, ठीक है। और अब इसे हमें कटिंग कर लेना है। तो इस तरह से देखिए हमारा फ्रंट कटिंग हो चुका है। अब इसी को रख के हम पहले बैक पल्ला कटिंग करेंगे। आधा इंच एक हमें हट के ऊपर की तरफ ये देखिए इस तरह से एक निशान लगाना है। फ्रंट वाला भाग हम लेंगे इस तरह से और ये जो हुक वाला मार्जिन है देखिए इस तरह से हमें बाहर की तरफ निकाल के रखना है, ठीक है। और इस निशान को बिल्कुल बराबर मिला लेना है, ये देखिए इस तरह से। और नीचे की तरफ हम देख लेंगे बराबर है कि नहीं। तो इस तरह से ये एक्स्ट्रा मार्जिन हमने इस तरह से निकाल लिया है। अब इसी के पहले बराबर से एक निशान हमें इस तरह से लगा देना है। और ये जो हमारा गले का ब्रॉड का निशान है तो यहाँ से देखिए इस तरह से आधा इंच ऊपर की तरफ बैक पल्ले को बढ़ा लेना है, ठीक है। ये हर एक ब्लाउज में मैं आपको बता रहा हूँ कि आधा इंच क्यों बढ़ाना है, ठीक है। तो आधा इंच इसलिए हम ज़्यादा करते हैं कि हमारे बैक का आर्मोल एकदम परफेक्ट आ जाए। अगर ये आप नहीं बढ़ाते तो दोस्तों बैक का आर्मोल कम हो जाएगा और ब्लाउज की लंबाई भी बैक पल्ले से कम हो जाएगी, ठीक है। तो ये दो कारण है कि ये आधा इंच हमें बढ़ाना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए अभी हम फ्रंट को हटाएंगे और जो हमारा फ्रंट का पल्ला था उन्नीस इंच का कटा था और अब बैक का पल्ला कटिंग करना है सत्रह इंच पे, ठीक है। एक बार मैं और समझा देता हूँ, वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। ये देखिए छत्तीस है तो बैक पल्ले के लिए हमें इसमें दो इंच माइनस करना है, तो ये हो जाएगा चौंतीस इंच। तो चौंतीस का आधा सत्रह इंच, ठीक है। तो सत्रह इंच हमें बैक पल्ले की कटिंग करना है। तो यहाँ पे देखिए सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ इंच, तो यहाँ पे एक निशान लगाना है और एक हम थोड़ी दूरी पे इस तरह से निशान लगा लेंगे ताकि स्ट्रेट निशान हमारा लग सके। अब इन दोनों निशान को ये देखिए ध्यान से यहाँ पे थोड़ी दूर में इस तरह से लगा लेना है। अब लेंगे हम फ्रंट वाला पल्ला और यहाँ पे हम मिला के इस तरह से रखेंगे। ये देखिए जो आधा इंच प्लस है बैक पल्ला तो वो हमें प्लस में ही रखना है। और ये डॉट प्लेट को दोस्तों आप बंद कर लेना, ताकि इससे क्या होगा कि आपका ये जो बैक का पल्ले का निशान आर्म होल का लगाएंगे ना तो वो एकदम परफेक्ट लग जाएगा। इसे बाद में हम खोल लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमने इस तरह से बंद कर लिया है। अब यहाँ से हम बराबर मिला के रखेंगे आधा इंच प्लस करके। और ये देखिए आपको फ्रंट वाले पल्ले को इस तरह से नहीं खींचना, इस तरह से खींचेंगे तो दोस्तों बहुत नीचे चला जाता है बैक पल्ला हमारा। तो आपको किस तरह से खींचना है, ये देखिए इस तरह से खींचना है, ठीक है। और ये दोनों पल जब निशान हमारे इस तरह से मिल जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे हमें इस तरह से एक निशान लगा देना है। तो ये हमारा बैक पल्ले का आर्म होल इस तरह से कंप्लीट हो जाता है। और यहाँ पे हम इस तरह से एक निशान लगाएंगे। अब यहाँ से हमें सेंटर लेना है तो सात इंच है तो सात का आधा होता है साढ़े तीन। ये देखिए हमारा यहाँ पे शोल्डर पूरा हमने रखा है टोटल साढ़े सात इंच। तो यहाँ पे हम सात इंच पे एक ये निशान लगाएंगे तो यहाँ पे बीच सेंटर मिल जाता है, ठीक है। ये दोस्तों फ्रंट और बैक के क्रॉस इसी तरह से नापते हैं। और यहाँ पे देखिए इस तरह से एक निशान लगा देंगे। इस तरह से निशान लगाने के बाद में दोस्तों हमें लेना है ये फ्रेंच कर्व और देखिए इस तरह से हम मिला के रखेंगे इसे। और मिलाने के बाद में ये देखिए हमें इस तरह से निशान लगा देना है, ठीक है। तो ये हमारा बैक पल्ले का आर्मोल तैयार हो जाता है। अब इसे भी हम नाप लेंगे। तो ये देखिए आधा इंच की जो हमारी सिलाई है तो इस तरह से ये माइनस करना है। और आधा इंच जो कंधे का दबाव है तो वो हमें इस तरह से माइनस करके नापना है। अंदर वाले निशान पे इस तरह से इंची टेप को रखेंगे। और दोस्तों ये देखिए आर्मोल नापेंगे तो ये हमारा पौने आठ इंच आर्मोल बैक पल्ले का भी तैयार है, यानी पौने आठ इंच फ्रंट का था और पौने आठ बैक का। तो ये दोस्तों दोनों को मिलाएंगे तो हमारा साढ़े पंद्रह इंच आर्मोल तैयार आ जाएगा। अब दोस्तों देखिए ब्लाउज़ की लंबाई हमें यहाँ पे निशान लगाना है बैक पल्ले में, तो साढ़े तेरह इंच हमारे ब्लाउज़ की लंबाई है, तो साढ़े चौदह इंच पे एक ये निशान हमें लगा देना है।
ये अभी हम टेम्परेली निशान लगा रहे हैं, इसके बाद में देखिए हमें कम ज़्यादा किस तरह से कम करना है तो वो मैं आपको तरीका बताऊंगा। यहाँ सिर्फ हम कमर नापने के लिए निशान लगा रहे हैं, ठीक है। तो कमर है तीस इंच, तीस का चौथा भाग होता है साढ़े सात, तो ये निशान हम लगा लेंगे। जो हमारी बैक में डॉट प्लेट पड़ती है तो वो अभी हमें इसमें मार्जिन नहीं देना है, ठीक है। वो ऑटोमेटिक यहाँ पे मार्जिन आ जाएगा डॉट प्लेट के लिए। तो ये यहाँ पे देखिए निशान से मिलाना है और इस निशान को ये देखिए इस तरह से मिला देना है। अब देखिए यहाँ से हमें बस्ट पॉइंट का निशान लगाना है, जो हम डॉट प्लेट का निशान लगाते हैं, तो एक ये देखिए दस इंच पे हम लगा लेंगे और इसकी जो दूरी है पौने चार इंच रखना है। यहाँ से देखिए हम इस तरह से मिला के एक ये निशान लगा देंगे तो हमारी डॉट प्लेट यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। अब मैं इसको दिखाऊंगा कि किस तरह से हम इसमें डॉट प्लेट देखना डालना है और इसका जो रिएक्शन है गले का तो वो किस तरह से शोल्डर हमारा ऑटोमेटिक बराबर हो जाता है, ठीक है। डेढ़ इंच हम यहाँ पे एक ये निशान लगा लेंगे ताकि ये साइड का जो मार्जिन है तो वो हमें मिल जाए। तो यहाँ से देखिए दो इंच पे हमें एक ये निशान लगाना है। ये दोस्तों किस लिए लगाते हैं, शोल्डर कम करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये निशान लगा लिया है। शोल्डर इसका हम कम करेंगे दो इंच, एक निशान ये लगाना है। अब ये जो हमारा बस्ट पॉइंट यानी डॉट प्लेट की दूरी का निशान है तो यहाँ पे हम एक निशान ये देखिए लगा देंगे और इसके बाद में ये जो दो इंच हमने शोल्डर कम किया है तो इस वाले निशान से इस तरह से मिलाना है और इस तरह से मिलाने के बाद में तीन से चार इंच की दूरी तक एक ये हमें इस तरह से निशान लगा देना है, ठीक है। तो ये देखिए हमारा बैक पल्ला इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। अब इसकी हमें कटिंग कर देना है। अब देखिए यहाँ पे हमें फ्रंट के ये दोनों साइड मिलाना है, तो ये हम किस तरह से मिलाएंगे, तो ये देखिए जो आधा इंच की हमारी डॉट प्लेट इस तरह से पड़ेगी तो ये हम इस तरह से मिलाने के बाद में यहाँ से हम इस तरह से मिला लेंगे, ठीक है। और ये देखिए हमें दोस्तों ध्यान से देखना है, इस तरह से जब हम मिलाते हैं तो यहाँ से देखिए आधा इंच से लेके थोड़ा सा प्लस यहाँ पे हो रहा है, तो ये हमें माइनस करना है। अभी मैं इसकी आपको लंबाई नाप के दिखाऊंगा, एकदम हमारी लंबाई परफेक्ट आएगी, ठीक है। ये हमने इस तरह से निशान लगा लिया और ये हम बैक पल्ले को इस तरह से माइनस कर लेंगे, ठीक है। आप सोच रहे होंगे कि ये बैक पल्ला हमारा छोटा हो जाएगा, तो बिल्कुल भी छोटा नहीं होगा। ये देखिए हमने अब ये कटिंग करके इस तरह से निकाल देना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बैक पल्ले की लंबाई नापेंगे। यहाँ से देखिए इस तरह से रख रहे हैं तो दोस्तों कितना आ रहा है, साढ़े तेरह इंच हमें लंबाई रखनी है ब्लाउज की। आधा इंच का नीचे का दबा हो गया और आधा इंच देखिए शोल्डर का, तो ये हमारा साढ़े तेरह इंच आ रहा है, ठीक है। ये देखिए ध्यान से, साढ़े तेरह इंच ये है, आधा इंच नीचे का दबा हो गया और आधा इंच ऊपर कंधे का, तो हमारा कितना तैयार आ जाएगा, साढ़े तेरह इंच। एक बार मैं और दिखा देता हूँ, इस तरह से इंची टेप को रखेंगे, साढ़े तेरह इंच हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। आधा इंच ये नीचे का दबा हो गया, आधा इंच हमारा शोल्डर का, तो ब्लाउज की हमारी लंबाई बिल्कुल भी कम नहीं होगी, एकदम परफेक्ट आ जाएगी, ठीक है। यहीं पे कई लोग कंफ्यूज हो रहे थे कि बैक का जो पल्ला हम छोटा करते हैं तो ब्लाउज की जो लंबाई है तो वो कम हो जाती है। और दोस्तों यहाँ पे भी कई एक कमेंट आए कि ये साइड की जो लेंथ है वो कम हो जाती है। तो ये साइड की लेंथ इसलिए कम होती है कि जो हमारे ब्लाउज में पहले देखिए यहाँ पे सिलवट पड़ जाते थे, ठीक है, ध्यान से देखना, यहाँ पे जो सिलवट इस तरह से चुन्नट पड़ जाते थे, तो वो इसका यही कारण था कि ये जो हमारी यहाँ पे देखिए दूरी होती थी तो ये ज़्यादा होती थी, तो इसकी वजह से यहाँ पे हमारे साइड में सिलवट आते थे, क्योंकि जो आर्महोल हमारा जहाँ पे सेट होना चाहिए तो वहीं पे सेट होना चाहिए, ठीक है, ना कि ऊपर इस तरह से चढ़ जाएगा तो वो जो कपड़ा यहाँ पे एक्स्ट्रा होगा दोस्तों तो वो देखिए यहाँ पे इकट्ठा होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको कटिंग करना है। अब इसका हम शोल्डर कम कर लेते हैं, तो ये डॉट प्लेट को इस तरह से कटिंग करेंगे और ये जो निशान हमने लगाया है तो इसको भी कटिंग कर लेना है। यहाँ से देखिए इस तरह से हमें मिला के रखना है। एक बार मैं आपको यहाँ पे ये देखिए कटिंग करके दिखा देता हूँ। ये देखिए हमने शोल्डर को इस तरह से कम कर दिया दो इंच। अब यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान से देखिएगा, ये हमने शोल्डर दो इंच कम कर दिया, ठीक है। ये हम निकाल के इस तरह से रख देते हैं। अभी हमारा शोल्डर कितना है तो वो मैं नाप के आपको दिखाता हूँ। इस तरह से दोस्तों कटिंग करेंगे तो देखिए जो शोल्डर हमारा जहाँ पे आना चाहिए तो वहीं पे सेट होगा, ठीक है। ये देखिए चौदह इंच हमारा शोल्डर है। जब इसका हम शोल्डर कम करते हैं इस तरह से तो देखिए कितना आएगा। ये देखिए यहाँ से हमें इस तरह से कम करना है, तो ये हम नाप लेते हैं यहाँ से, देखिए, ठीक है। तो ये पाँच इंच यानी टोटल हमारा शोल्डर आएगा दस इंच। तो ये शोल्डर हमारा कम हो चुका है, लेकिन हम जब इसका शोल्डर गला डीप बनेगा तो ये देखिए जब डॉट प्लेट हमारी यहाँ पे डलेगी तो ऑटोमेटिक हमारा शोल्डर कहाँ पे आ जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। ये देखिए जब डॉट प्लेट हम यहाँ पे बंद करते हैं तो इस तरह से देखिए डॉट प्लेट बंद करने के बाद में ये देखिए हमारी डॉट प्लेट यहाँ पे बंद हो गई, शोल्डर हमारा कहाँ पे आ गया, चौदह इंच पे। तो इस तरह से दोस्तों हमारा देखिए जो शोल्डर जहाँ पे आना चाहिए तो वहीं पे फिट होता है, ठीक है। अगर यहाँ से शोल्डर कम करते हैं, इधर से कम कर देंगे तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। अब आप इस चीज़ को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। शोल्डर मान लीजिए यहाँ से हम दो इंच कम कर दिया, ठीक है। तो ये जो हमारा यहाँ से है तो ये यहाँ पे खिसक के जाएगा शोल्डर के पास में, तो ध्यान से देखना यहाँ से तो कम नहीं होगा गले की तरफ से। ये जब हमारा यहाँ पे निशान हम एक लगा देते हैं हल्का सा, ये इस तरह से, अब दो इंच हमें ये शोल्डर कम करना है तो ये वाला निशान हमारा जाएगा यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। तो ये देखिए सबसे बड़ी रीज़न बनती थी ब्लाउज़ में कटिंग करने की, यहाँ पे चुन्नट आता था बैक में भी और फ्रंट में, ठीक है। तो ये झोल इसी की वजह से आता था। जब हमने आर्मोल इधर से फिक्स कटिंग किया, शोल्डर इधर से कम किया, तो ऑटोमेटिक हमारा जो जब डॉट प्लेट ये डालते हैं, ये देखिए इस तरह से शोल्डर हमने कम किया। जब डॉट प्लेट डालेंगे तो दोस्तों जहाँ पे हमारा शोल्डर आना चाहिए आर्मोल क्योंकि फिक्स कटा हुआ, ठीक है, तो इस तरह से कटिंग करेंगे तो एकदम आपका फिटिंग में आर्मोल आएगा, कहीं पे झोल नहीं आएगा, कहीं पे रिंकल नहीं आएंगे। अब इसे यहाँ से बराबर मिला के इसे हम ये देखिए टेप कर देंगे। अब इसका हम बैक गले का निशान लगा देते हैं। यहाँ से देखिए आपको शोल्डर जितना रखना है तो ये पहले सिलाई का मार्जिन हमें माइनस कर लेना है। मान लीजिए या दो इंच रखना है या ढाई इंच रखना है तो आप जितना भी रखना है तो वो रख सकते हैं, ठीक है। तो इसकी जो कंधी है हम ढाई इंच रख रहे हैं, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये जो हमारी डॉट प्लेट है तो यहाँ पे इस तरह से ब्रॉड आपको अगर ज़्यादा रखना है नीचे की तरफ तो इस तरह से निशान लगा सकते हैं, या फिर कम ब्रॉड रखना है नीचे की तरफ तो इस तरह से ये देखिए निशान लगा सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद में हम इसका गला नापेंगे डीप, तो ये देखिए हमें गला इसका रखना है साढ़े दस इंच, तो ग्यारह इंच पे एक ये निशान हमें लगा देना है। आधा इंच कंधी का दबाव होता है। और ये निशान लगाने के बाद में देखिए फ्रेंच कर्व को इस तरह से रखेंगे और यहाँ से गले की गोलाई दे देनी है। आप इसमें अपना हिसाब से गला कोई भी रख सकते हैं। तो इस तरह से देखिए बैक पल्ला हमारा तैयार हो जाता है। अब दोस्तों इसी तरह से देखिए पैटर्न हमारे जो तैयार हुए हैं तो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो डॉट प्लेट हमने डाल रखा है तो पैटर्न जब हमने कटिंग किया तो बिल्कुल इसी के बराबर से कटिंग किया है और ये डॉट प्लेट हमने बंद कर दिया है, ठीक है। तो अगर आपको ये पैटर्न चाहिए तो दोस्तों आप हमारे से संपर्क कर सकते हैं। ये जो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है इसमें व्हाट्सअप कॉलिंग या फिर डायरेक्ट कॉल करके आप हमारे से इंक्वायरी ले सकते हैं। तो पैटर्न हमारे पास में कौन-कौन से तैयार हैं तो वो मैं बता देता हूँ। देखिए हमारे पास में फोर डॉट बेल्ट ब्लाउज़ के पैटर्न तैयार हैं और कटोरी वाले पैटर्न तैयार हैं, प्रिंसेस कट के तैयार हैं और दोस्तों दोस्तों कॉलर वाले भी पैटर्न हमारे पास तैयार हैं। तो इस तरह से पांच तरह के पैटर्न हमारे पास में तैयार हैं। आप हमारे से जानकारी ले सकते हैं जो भी आपको पैटर्न चाहिए, ठीक है। अब देखिए इसका जो फ्रंट का पल्ला है तो ये हमें इसका शोल्डर कम करना है, तो किस तरह से कम करेंगे तो सबसे पहले ये हमें बेल्ट की कटिंग करना है।
यहाँ से हम डॉट प्लेट, ये देखिए जी इधर की ये प्लेट, तो इस तरह से कटिंग कर देना है। और ये जो हमारा एक निशान लगा हुआ है शोल्डर कम करने के लिए, तो इसे भी हम कटिंग करेंगे। अब आपको फिर से ध्यान से देखना है, ये वाले पल्ले को उठा के हम इस तरह से रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे इस तरह से ये निशान हम सेम मिला के रखेंगे और इस निशान को इस तरह से मिलाने के बाद में ये देखिए इस तरह से हम यहाँ पे टेप से चिपका देंगे। ग्लू है तो आप ग्लू से भी इसे पेस्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमारा फ्रंट पल्ला तैयार हो चुका है। अब ये जो हमारा हुक और आई के लिए सिलाई का मार्जिन है तो ये देखिए एक्स्ट्रा में ही रखना है इस तरह से, ठीक है। अब दोस्तों बैक पल्ले से ये देखिए जो गले की ब्रॉडिंग है तो वो हमें रख लेना है। आपका गला जितना डीप रखना है तो वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो साढ़े छः इंच गला हमारा डीप है तो आधा इंच इसमें हम सिलाई का मार्जिन देंगे कंधे का। और यहाँ पे हमें इस तरह से एक सीधा निशान लगाना है। इसके बाद में एक निशान हमें ये लगा देना है, फ्रेंच करो लेना है और इस निशान को इस तरह से देखिए मिला देना है। तो ये हमारा गला तैयार हो चुका है। अब दोस्तों इसकी जो डॉट प्लेट है ये देखिए हम इस तरह से बंद करेंगे, ये देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे हमारा इस तरह से बराबर आ चुका है। अब आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे इस तरह से हम मिला के रखेंगे और ये जब डॉट प्लेट बंद करेंगे दोस्तों और ये वाली बंद होगी तो यहाँ से जो झोल पड़ता था तो बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा, ठीक है। अब इसकी हम बेल्ट कटिंग कर लेते हैं। एक इंच यहाँ से हम देखिए नीचे की तरफ से एक्स्ट्रा रखेंगे और एक इंच रखेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब ये जो हमारी नीचे की बेल्ट है तो बेल्ट को हमें इस तरह से मिला के रखना है। इस वाले निशान से इस तरह से मिलाएंगे और ये वाले निशान पे इस तरह से बेल्ट के बराबर से निशान हमें लगाना है। ये देखिए यहाँ तक। और ये जो हमारा यहाँ पे गड्ढा है तो हम इसे यहाँ से देखिए स्ट्रेट करेंगे, ठीक है। इस तरह से देखिए हमारे बेल्ट तैयार हो चुकी है। तो अब एक चीज़ आपको ध्यान से देखना है, यहाँ पे हम क्वार्टर इंच ये देखिए बेल्ट को इस तरह से तिरछा करेंगे और इसमें जो हमारा हुक और आई का मार्जिन है तो वो देखिए इस तरह से रख लेना है आधा इंच का। अब यहाँ से हम बेल्ट की लंबाई देखेंगे तो कमर नीचे हमारी है तीस इंच, तीस का चौथा भाग साढ़े सात, इसमें हमें डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन रख लेना है।
अब यहाँ पे दोस्तों हमारी कमर ज़्यादा हो जाती है जो लोअर बस्ट के पास में, ठीक है। तो साढ़े सात थी तो इसमें हम पौना इंच प्लस करेंगे। तो पौना इंच प्लस करते हैं तो दोस्तों ये आएगा कितना, सवा आठ इंच। तो यहाँ पे हमें एक ये निशान लगा देना है और डेढ़ इंच का यहाँ पे भी हमें ये देखिए निशान लगाना है। तो इस तरह से हमारी ये बेल्ट तैयार हो जाती है। तो दोस्तों इस तरह से आपको 4 डॉट बेल्ट ब्लाउज की कटिंग करना है, जो कि एकदम प्रोफेशनल तरीका है। और ब्लाउज में आपके कहीं पे सिलवट या फिर यहाँ पे आर्मोल में झोल या कंधे गिरने की प्रॉब्लम तो ये आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। अब इसी पैटर्न से दोस्तों मैं ब्लाउज के कपड़े की कटिंग करूँगा, फिर उसे हम चेक करके देखेंगे कि ब्लाउज की हमारी फिटिंग कैसी है। तो नेक्स्ट video में आपको इसकी सिलाई का वीडियो मिलने वाला है, तो आप नेक्स्ट video ज़रूर देखिएगा। अगर आपको ये कटिंग सीखनी है तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा एक एक चीज़। तो दोस्तों मिलते हैं अगली video में इसकी स्टिचिंग और कटिंग लेके। तब तक के लिए नमस्कार।